Hello friends, once again friends 2016 की जो सी सेट के पेपर की एनालिसिस थी वो हमने पूरी कर ली थी और आपका बहुत अच्छा रिस्पांस भी उसमें मिल रहा है, ठीक है। I hope so आपको अच्छा लगा होगा वीडियो। सो उसी की सीरीज़ में आगे 2017 का मैं सोल्यूशन लेकर आया हूँ। कुछ अच्छे क्वेश्चंस और सिंपल क्वेश्चंस भी है जो हम लोगों को आइडेंटिफाई कर लेने चाहिए to pass this examination, because friends मैंने देखा है इसकी वजह से भी हम लोग रह जाते हैं और हमारा इवन जीएस अच्छा होने के बाद भी हम नहीं कैरी आउट कर पाते क्योंकि मैथ्स थोड़ा सा हमारे को डिफिकल्ट लगता है, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा आसान बनाते हैं और सॉल्व करते हैं क्वेश्चंस। ओके, चलिए तो क्वेश्चन नंबर इलेवन से शुरू करेंगे हम। क्वेश्चन नंबर सिक्स एट ये रहा इन में है। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या कहते हैं friends, if second and fourth Saturdays, if second and fourth Saturday and all Sundays are taken on the as the holidays for an office, ठीक है, what would be the minimum number of possible, minimum मतलब ज़्यादा से ज़्यादा तो आ ही सकते हैं, मिनिमम कह रहा है कम से कम वर्किंग डेज, वर्किंग डेज हमारे को बताने हैं, हॉलीडेज। तो मिनिमम वर्किंग डेज कितने होंगे of any month of the year. तो मान लीजिए हम फेबररी ले लेते हैं फ्रेंड्स, 28 डेज होते हैं इसके अंदर, और वो कह रहा है सेकंड एंड फोर्थ सैटरडे की छुट्टी होगी। सेकंड एंड फोर्थ सैटरडे की छुट्टी होगी तो ऐसा कितने होंगे हमारे पास एक मंथ में, ऐसे दो दिन होंगे सेकंड और फोर्थ, और चार संडे हो गए, तो टोटल कितने हो गए सिक्स डेज। तो हमारे पास कितने दिन बचे, हमारे पास बाईस वर्किंग डेज बचे। तो इस पे आंसर हो जाएगा हमारा बी, ठीक है। चलिए सिंपल क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। If there is a policy that one third of a population of a community has migrated every year, मतलब मान लीजिए ये हमारी वन एक तरीके से पॉपुलेशन है, इसमें से वन थर्ड हर साल चली जाती है, ठीक है ना। मान लीजिए जैसे इस साल वन है, फिर अगले साल वन माइनस वन थर्ड बचेगी, फिर उसका जो बचेगा फिर वो जैसे टू बाई थ्री, फिर उसका वन थर्ड, तो इस तरीके से कैरी आउट होता चला जाएगा। From every year from one place to another, ठीक है। What is the left over population, तो जैसे मान लीजिए फर्स्ट ईयर है one minus one by three, तो जो पहले साल के एंड में है वो कितनी पॉपुलेशन बचेगी, टू बाई थर्ड। तो left over population of that community after the sixth year, अब ये कह रहा है ऐसा छः साल तक चलता रहा, तो ठीक है। मतलब मान लीजिए अगर हम बात करें तो ये जो हमारा बचा है ये छः साल तक इस तरीके से ही होता रहेगा। तो अगर हम कहें तो टू बाई थ्री का सिक्स अगर हम कर दें There is no further growth, और कोई ग्रोथ को इन्होंने कहा कि ग्रोथ कुछ भी नहीं हो रही, कि भाई आपने कहोगे कि भाई पॉपुलेशन भी तो बढ़ गई होगी, उन्होंने उसको मना कर दिया। ठीक है, तो अब इसको फ्रेंड सॉल्व कर लेते हैं। टू की पावर सिक्स का क्या आता है, टू की पावर सिक्स को अगर आपको याद नहीं है तो बता देते हैं, सिक्सटी फोर होता है। और इसी तरह थ्री की पावर सिक्स को हम बोलते हैं सेवन ट्वेंटी नाइन। तो आगे आई थिंक थ्री टू या सिक्स कैरी आउट कटेगा तो है नहीं, तो यही हमारा आंसर होना चाहिए। हम चेक कर लेते हैं, sixty four by seven twenty nine, twelve है, हाँ ये रहा हमारा आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स डी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। थर्टीन क्वेश्चन है, क्या कहता है, फोर टेस्ट हैं हमारे पास, physics, chemistry, mathematics and biology are to be conducted on four consecutive days, not necessary in the same order. मतलब जिस तरीके से बताए गए हैं जनरली ऐसा नहीं है कि इसी ऑर्डर में कैरी आउट करना पड़ेगा। The physics test held before the test which is conducted after biology, कि जो फिजिक्स का टेस्ट है वो कब होगा, बायोलॉजी के बाद होगा। चार सब्जेक्ट है हमारे पास, physics, chemistry, maths, biology. Chemistry is conducted exactly after two test, और केमिस्ट्री कब होगा, मतलब केमिस्ट्री का जो टेस्ट होगा वो आफ्टर, एग्जैक्टली आफ्टर, मतलब दो टेस्ट हो गए, अब केमिस्ट्री का हो जाएगा। हमारे पास सब्जेक्ट कौन से थे, physics, chemistry, physics, chemistry, biology. Maths बचा तो लास्ट में मैथ्स का टेस्ट हो जाएगा। वो कह रहा है which is the last test held, तो सबसे आखिरी में टेस्ट कौन सा होगा, मैथ्स का। आंसर हो जाएगा सी। ठीक है, तो इसी के साथ हमारा थर्टीन क्वेश्चंस भी पूरा हो जाता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम अपने सेवनटीन्थ, नहीं आई थिंक हाँ एटीन क्वेश्चन है, एटीन फिफ्टीन आ गया, ट्वेंटी, हाँ क्या बोलता है question, fifteen students failed in a class of fifty two students, मतलब बावन क्लास के बच्चों में से पंद्रह बच्चे फेल हो गए। चलिए removing the names of the failed students, हमने उन फेल्ड स्टूडेंट्स का नाम हटा दिया, कितना बचा, बावन में से पंद्रह, ये बचा आपका सैंतीस। ठीक है, चलिए उसके बाद क्या कहता है, failed student, a merit order list has been prepared. अब इन सैंतीस बच्चों की एक मेरिट लिस्ट प्रिपेयर करी गई जिसमें रमेश की पोजीशन क्या है, twenty second from the top, what is the position from the bottom. तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन में, इस तरह की क्वेश्चन में बस क्या करना होता है आपको, ये अर्थमेटिक प्रोग्रेशन के एक तरीके से वो लगती है कि थर्टी सेवन बच्चे हैं, ठीक है, इसकी बाईसवीं पोजीशन है प्लस वन, तो आपका कितना आंसर आ जाएगा, थर्टी सेवन में से ट्वेंटी टू गया आपका सात और आठ पंद्रह, पंद्रह और एक सोलह, आंसर हमारा इसमें ऑप्शन हो जाएगा आपका सी, आंसर हो जाएगा सिक्सटीन। ठीक है, चलिए तो हमारा ये क्वेश्चन भी हो गया। अब हम आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर अपने, जो कि है ट्वेंटी।
वो क्या कहता है, Gopal bought a cell phone and sold it to the Ram at a ten percent profit. मतलब गोपाल ने एक मोबाइल लिया और राम को बेच दिया प्लस टेन परसेंट के प्रॉफिट पे। Ram wanted to sell it back to the Gopal at ten percent loss. अब वो कह रहा है कि भाई उसको पैसों की जरूरत पड़ गई होगी, तो उसने कहा कि भाई मैं इसको टेन परसेंट के लॉस पे तुझे, तुझको दोबारा बेच दूँगा, ये प्रॉफिट था हमारा, ठीक है। What will be the Gopal की पोजीशन इफ एग्रीड, मतलब गो-, अ, अगर हम इसको एग्जाम्पल की तरह ले लें तो सिंपल सी बात है, मान लीजिए हम मान लेते हैं सौ रुपये का मोबाइल था, ठीक है, और सौ रुपये का मोबाइल था तो जो गोपाल ने, अ, रा-, राम को बेचा एक सौ दस रुपये का बेचा। फिर, फिर क्या हुआ, उसने इसको टेन परसेंट लॉस पे बेचा तो टेन परसेंट का लॉस नाइन्टी नाइन, तो जो सौ रुपये का मोबाइल था वो एक सौ दस का हो गया और इसके पास नाइन्टी नाइन रुपीज़ का दोबारा से वापस आ गया, तो एक रुपये का गेन हो गया। कितने रुपये पे, सौ रुपये पे, तो कितना परसेंट हो गया हमारा, वन परसेंट। तो ये यही पूछ रहा है हमसे कि कहता है what will the Gopal position if agreed is gain of one percent, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं हम अपने। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ट्वेंटी एट। पैसेज वाला हम कभी अलग से सेपरेट कर लेंगे, स्पेसिफिकली हमारे को जो रिलेट करता है उसी से ही हम डील करेंगे, ठीक है ना। सी सेट का सेशन है तो सी सेट ही डिस्कस करेंगे। चलिए क्या बोलता है क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं एक बार। हाँ ऑप्शंस आ जाएँ। कहता है suppose the average weight of now, now person is fifty K G, मतलब एवरेज आपको दे दिया नाइन परसेंट के वेट का कितना है फिफ्टी K G. The average weight of the first five person, first five person के एवरेज वेट का है forty five K G and the last five person, last five person का वेट का कितना है फिफ्टी फाइव के जी। मतलब एक तरीके से, अ, टोटल टेन पर्सन हैं, ठीक है। नौ परसेंट का हमारे को उन्होंने एवरेज बता रखा है और फाइव फाइव का अलग-अलग दे रखा है। तो अगर हम टोटल ये कितना हो गया टेन, टोटल में से, अ, कहता है the weight of the fifth person हमारे को जानना है, तो मतलब अगर हम टोटल में से नौ माइनस कर देंगे तो हमारा एक का आ जाएगा। चलिए ये तो एक थोड़ा सा मतलब माइंड मैप सा बन जाता है। तो, अ, पाँच इंटू पैंतालीस प्लस पाँच इंटू पचपन माइनस कितना है नौ का पचास, नौ का पचास। इसको हम किससे डिवाइड क-, अ, वो कर देंगे, सॉल्व कर देंगे इसको, तो ये कितना आ जाएगा आपका, अ, फाइव कॉमन ले लीजिए, फोर्टी फाइव प्लस दिस, तो ये आ जाएगा आपका फिफ्टी। आंसर हम चेक कर लेते हैं, आंसर आ जाता है आपका सी, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट भी हमारा सॉल्व हो जाता है। इसके बाद आते हैं हम क्वेश्चन थर्टी थ्री पर। थर्टी थ्री हमारा ये रहा क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री। तो इसमें हम इसको डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले क्या कहना चाहता है question. A clock strikes A clock strikes once at one o'clock, मतलब एक ओ क्लॉक पे एक बार स्ट्राइक होती है, दो ट्वाइस अ क्लॉक एट दो, दो बजे दो बार होती है, तीन बजे and thrice at three o'clock and so on, ठीक है, इसी तरीके से चलता रहता है। If it takes twelve second to strike at five o'clock, जब पाँच बजते हैं तो ये बारह सेकंड के लिए स्ट्राइक करती है। What is the time taken by it to strike at ten clock, मतलब ये कहना चाहता है कि जब पाँच बजते हैं तो बारह सेकंड के लिए ये स्ट्राइक करती है, तो दस बजे कितने की करेगी, मतलब सिंपल सी है, अगर पाँच बजे बारह बार स्ट्राइक करती है तो दस बजे कितना करेगी, बारह डिवाइडेड बाय पाँच इंटू दस, ठीक है, तो फाइव टू जा टेन, ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर, इसका आंसर हो जाएगा बी, ट्वेंटी फोर सेकेंड्स, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे कैरी आउट कर लेते हैं अपना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका थर्टी नाइन, और थर्टी नाइन क्वेश्चन है, इसको हम एक बार पहले डील कर लेते हैं कि क्या कहना चाहता है, अ, किस चीज़ से रिलेट करता है आपका ये थर्टी नाइन क्वेश्चन। ये रहा हमारा, ओके, ये गुड क्वेश्चन है। इसमें ये जो टाइम डिस्टेंस आपने पढ़ा होगा, टाइम स्पीड डिस्टेंस, उससे रिलेटेड है ये। तो सबसे पहले फ्रेंड्स पढ़ लेते हैं कि क्वेश्चन क्या कहना चाहता है। एक फ्रेट है, फ्रेट ट्रेन है, लेफ्ट दिल्ली फॉर मुंबई, ठीक है, एक ट्रेन है जो दिल्ली से मुंबई जा रही है, at an average speed of इसकी कितनी है, forty kilometre per hour. Okay, two hours later, जब दो घंटे हो गए उसके बाद एक एक्सप्रेस ट्रेन है, तो मतलब एक फ्रेट ट्रेन हो गई और एक एक्सप्रेस ट्रेन हो गई। एक्सप्रेस ट्रेन की जो स्पीड है वो कितनी बता रहा है, sixty kilometre per hour. How far from Delhi would express train meet the freight train. Basically क्या कहना चाहता है कि भाई जो फ्रेट ट्रेन है वो तो चालीस किलोमीटर प्रति घंटे के हिसाब से चलती है और एक्सप्रेस ट्रेन है साठ किलोमीटर। अब दो घंटे बाद, मतलब दो घंटे जो एक्सप्रेस ट्रेन है वो दो घंटे बाद चली है, फ्रेट ट्रेन तो चल चुकी, तो जो फ्रेट ट्रेन है उसने कितना डिस्टेंस ट्रेवल कर लिया होगा भाई, चालीस किलोमीटर पर घंटे चलती है और दो घंटे चल चुकी, तो कितना डिस्टेंस कैरी आउट कर लिया, एट्टी किलोमीटर का, फोर्टी इंटू टू, सिंपल। चलिए अब फ्रेंड जब ये दो ट्रेन का क्वेश्चन आता है तो इसके अंदर रिलेटिव स्पीड का कॉन्सेप्ट आता है, जिसमें हम क्या करते हैं, हायर ट्रेन की स्पीड को लोअर स्पीड से ट्रेन से माइनस कर लेते हैं। तो sixty kilometre minus forty is equal to twenty, ये हमारा क्या आ जाता है, रिलेटिव स्पीड। आप इसको अगर नोट करते रहिए तो बताइए, मतलब फिर मैं इसको थोड़ा सा रिप्लेस कर देता हूँ आगे लिखने के लिए। चलिए ठीक है, तो अब हमारे पास अभी रिलेटिव स्पीड आ गया था, डिस्टेंस आ गया था कि डिस्टेंस हमारा कितना था, एटी किलोमीटर, ये हम लिख लेते हैं। रिलेटिव स्पीड आ गई थी ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर। अब हम, अ, हमारे को क्या निकालना है, द एक्सप्रेस ट्रेन मीट, मतलब अच्छा कितने टाइम पर वो मीट करेगी उसको, तो डिस्टेंस ही निकालना है बेसिकली हमारे को। तो अब डिस्टेंस ही निकालना है तो सबसे पहले हमारे को ये देखना होगा कि अस्सी किलोमीटर में 80 किलोमीटर वो ज़्यादा फालतू आगे ट्रेवल कर चुकी फ्रेट ट्रेन, और ये उसको 20 किलोमीटर प्रति आवर के बेसिस पर रिकवर करेगी। तो जो हमारी एक्सप्रेस ट्रेन है ये 80 डिवाइडेड बाय 20, इसका क्या मतलब हुआ, चार घंटे, चार घंटे हमारे को एक्सप्रेस ट्रेन को लगेंगे, क्योंकि 80 किलोमीटर का उसे डिस्टेंस, उसका जो भाई फ्रेट ट्रेन तो 80 किलोमीटर आगे निकल गई, अब 80 किलोमीटर को पूरा करने के लिए और वो 20 किलोमीटर प्रति आवर ज़्यादा चलेगी तो उसे कितना घंटा लगेगा, चार घंटे लगेंगे वहाँ तक पहुँचने के लिए जो वो फ्रेट ट्रेन खड़ी हुई है। तो उसे कितना डिस्टेंस ट्रैवल करना पड़ेगा, डिस्टेंस सिक्सटी किलोमीटर प्रति घंटे के हिसाब से चार घंटे is equal to आपका हो जाता है ये सिक्स फोर जा टू फोर्टी किलोमीटर। तो ये हमारा आंसर हो जाता है इसका सी। थोड़ा सा फ्रेंड मतलब थोड़ा सा डिफिकल्ट क्वेश्चन लगा होगा आपको, बट एक बार थोड़ा सा अच्छे से मतलब एक बार एनालाइज करेंगे क्वेश्चन को तो बहुत सिंपल है, कोई ऐसा इशू नहीं आएगा। ठीक है, चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं अपने। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 53। हम्म, ये आ गया हमारा 45, 50, 53। ठीक है, 53 क्वेश्चन है, इसको हम डिस्कस कर लेते हैं ये क्या कहना चाहता है। और the age, the age of mister X last year, last year की जो मिस्टर की एज है was the square of a number, मतलब मान लीजिए एक्स नंबर है उसका स्क्वायर इनकी एज है, and it would be the cube of the number next year. Next year जो होगा वो इनका क्यूब, मतलब कोई भी नंबर होगा उसकी क्यूब होगी next year. What is the least number of years, कम से कम कितने नंबर ऑफ साल he must wait for his age to become the cube. मतलब जैसे मान लीजिए आज इसकी एज हमारे पास सबसे पहले तो परफेक्ट स्क्वायर क्या होगा हमारा, परफेक्ट स्क्वायर अगर हम मान के चलें तो जैसे 25 5 का स्क्वायर होता है, ठीक है ना, तो मान लीजिए इसकी एज 25 है। फिर कहता है क्यूब, क्यूब का क्या मतलब हो गया इसका कि अब जैसे 5 हो गया, 6, 6 का क्यूब कितना होता है आपका 216, तो वो तो नहीं बनेगी बात। 7 8, 8 8 जस्ट 60, क्यूब की बात कर रहा है ये, ओके। तो क्यूब अगर हम बात करें तो 2 की अगर हम बात करें तो 2 4 की बात कर लेते हैं। 4 का क्यूब अगर हम बात करेंगे, 4 4 जा 16 और 4 16 4 जा 64, तो 64 आ जाता है। अब कहता है ऐसा लीस्ट नंबर ऑफ ईयर कितने साल कैरी आउट करना पड़ेगा, तो चौंसठ में से आप 25 माइनस कर देंगे तो ये कितना आ जाएगा आपका, 64 minus 25 is equal to 38 years.
हम आंसर चेक कर लेते हैं। आंसर हो जाता है हमारा थर्टी एट ईयर्स। मतलब जब आज उसका वो स्क्वायर है पच्चीस और फिर आ जाएगा क्यूब जो कि है चौंसठ, तो उसको अड़तीस साल लग जाएँगे। आज पच्चीस है तो अड़तीस साल लग जाएँगे अपनी एज का क्यूब तक पहुँचने में, जो कि वो आज स्क्वायर पर है। ठीक है, चलिए फिफ्टी थ्री क्वेश्चन हमारा पूरा हो गया इसी तरीके से। नेक्स्ट क्वेश्चन I think fifty four है हमारा डिस्कस करने के लिए। ये रहा, क्या कहता है? कहता है P works thrice as fast as Q. मतलब मान लीजिए क्यू जैसा भी काम करता है उसका तीन गुना काम करता है P, whereas P and Q together can work for four times और four times as fast as R. मतलब अगर पी और क्यू साथ में काम करे तो वो चार गुना काम कर लेंगे आर का। If P Q R together work on a job the ratio, तो और अगर P plus Q plus R work करे तो क्या रेशियो आएगा। ठीक है, चलिए कोई बात नहीं, हम मान के चलते हैं कि क्यू जो है हमारा वो एक्स है, तो पी कितना हो जाएगा आपका थ्री एक्स। ठीक है, अब P plus Q is equal to four R, तो P plus X, P plus Q is equal to four X is equal to R four, R is equal to four से फोर कट गया, एक्स बचा। ठीक है, अब वो क्या बोलता है पी क्यू आर का रेशियो क्या होगा, तो पी क्यू आर का ratio P is equal to three, Q is equal to one, R is equal to one, three is to one is to one हमारा आंसर हो जाएगा। हम चेक कर लेते हैं इसको, ये हमारा हो जाता है first option, three is to one is to one. ठीक है, सिंपल क्वेश्चन था। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाता है सिक्सटी क्वेश्चन। ठीक है, क्या कहता है एक बार डिस्कस कर लेते हैं उसको। Sixty question, fifty seven, fifty eight, sixty two का गया आई थिंक हमारा। अच्छा सिक्सटी ये है यहाँ पर, फिफ्टी नाइन, सिक्सटी। ठीक है, आ, क्या कहता है कि हमारे को एक कोड दे रखा है फ्रेंड टू फिफ्टी सिक्स, मैं थोड़ा सही बना लेता हूँ एक सेकेंड। टू फिफ्टी सिक्स का कोड दे रखा है रेड कलर चौक। ठीक है, मैं पूरा ही लिख देता हूँ, रेड कलर चौक, एक सेकेंड। तो 256 को दे रखा है रेड कलर चौक, 589 को दे रखा है ग्रीन कलर फ्लावर, 254 को दे रखा है white colour chalk. The digit white is, मतलब बेसिकली क्या होता है फ्रेंड्स, कोई हमारे को इसमें कॉमन निकाल कर डिजिट्स को एलिमिनेट करना पड़ता है and to arrive at the conclusion कि हमारा, अब जैसे ये पूछ रहा है कि वाइट की क्या डिजिट्स होगी, तो आप देखिए फ्रेंड्स जैसे टू और टू इसमें भी कॉमन आ रहा है, ठीक है, ठीक है ना, दोनों में कॉमन आ रहा है। इसी तरीके से फाइव और फाइव, फाइव तीनों में कॉमन आ रहा है, तो मतलब एक ऐसा शब्द होगा जो कि तीनों में कॉमन होगा, कलर कलर कलर, ठीक है। तो कलर को हमने फाइव दे दिया, ठीक है। चलिए अब आपका कलर का तो फाइव आ गया, हमारे को चाहिए अब कलर हम इसको काट सकते हैं। अब आप फर्स्ट और थर्ड में कॉमन देख रहे हैं, टू आ रहा है, कलर कॉमन हट चुका है। उसके बाद ऐसे दो शब्द में से रेड और चौक, इसमें देखिए वाइट और चौक, तो चौक कॉमन आ रहा है और टू भी कॉमन है, तो जो चौक है ये तो कलर था, ये चौक हो गया, ये हमारा टू हो गया। अब हमारे को वाइट का कलर चाहिए, जब कलर भी आ गया चौक भी आ गया, कलर भी आ गया चौक भी आ गया, वाइट जो कि फाइव और टू है, तो जो इसमें है हमारा फोर, फोर क्या हो जाएगा आपका, आपका वाइट आ जाएगा फोर। तो वाइट क्योंकि यही हमारा अल्फ़ाबेट बचा भी है वाइट हमारा, तो ये आ जाता है फोर, नंबर आ जाता है फोर। चेक कर लेते हैं, आंसर आ जाता है फोर, ठीक है। इस तरीके से आप कॉमन को एलिमिनेट करके उसको आंसर पे आ सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी एट। क्या बोलता है डिस्कस कर लेते हैं एक बार। ये रहा, क्या बोलता है question, the average rainfall in a city for the first four days was recorded to be zero point forty inch. मतलब उसने हमारे को एवरेज दे दिया कि फर्स्ट फोर डेज का जो वो है वो है zero point forty, recorded to be zero point forty inch, ठीक है। The rainfall for the last two days, और जो लास्ट टू डेज का हमारे पास है was four is to three, and average of six days was zero point this, average of six days was zero point fifty, ठीक है। व्हाट वाज द, एक second, what was the fifth day, अच्छा जो भी हमारा रेनफॉल है फिफ्थ डे में क्या होगा, मतलब बेसिकली ये कहना चाहता है जो एवरेज ऑफ फोर्थ है और एवरेज ऑफ सिक्स, मतलब हमारे को इससे हम चार आ जाएगा हमारा एवरेज ऑफ फोर। देखिए फ्रेंड्स फॉर्मूला एवरेज का क्या होता है, एवरेज का फॉर्मूला होता है sum divided by number of digits जो भी है उसकी। तो अगर हम एवरेज में मल्टीप्लाई करवा दें नंबर की तो हमारा सम ऑफ फोर डिजिट्स मिल जाएगा। इसी तरीके से अगर हम एवरेज का सिक्स करें, एवरेज सिक्स है तो सम फोर आ गया, सम ऑफ सिक्स आ गया, ठीक है, तो वो, वो हम निकाल सकते हैं। और फिर अगर हम सम ऑफ सिक्स में से सम ऑफ फोर माइनस कर दें तो वो कितना बचेगा आपका, दो आ जाएगा। और लास्ट टू डेज का हमारे को फोर इस टू थ्री दे ही रखा है, तो अगर हम उसके इक्वेट में कर देंगे, मतलब मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ, एक मतलब मैं करके दिखा देता हूँ, ज़्यादा बेटर रहेगा। चलिए, तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो हमारे को एवरेज फोर का दे रखा है, तो सम फोर का कितना हो जाएगा आपका, सम फोर हो जाएगा four into zero point forty, sum six का कितना हो जाएगा six into zero point fifty, तो ये आ जाएगा आपका वन पॉइंट सिक्स ज़ीरो और ये हो जाएगा आपका थ्री पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो। इसका डिफरेंस कितना आ जाता है, इसका डिफरेंस आ जाता है two point four zero, two point four zero आएगा ना, अ, नहीं one point six, one point four zero, sorry one point four zero difference आ जाता है। अब ये कह रहा है ये हमारा दो का डिफरेंस है, हमारे से वो पूछ रहा है rainfall on the fifth day, तो फिफ्थ डे के लिए निकालने के लिए भाई, अ, छः दिन है और ये है लास्ट टू डेज का चार is to four is to three, तो four, four is to three में से फिफ्थ डे का फोर इज टू थ्री और सिक्स्थ डे का three is to four, three by seven. अगर हम वैसे बात करें तो कि भाई फिफ्थ डे का कितना हो जाएगा फोर बाई सेवन, रेशियो को हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं। सिक्स डे का क्या होगा, अगर हमसे वो पूछता सिक्स्थ डे का तो हमारे को क्या निकालना होता थ्री बाई सेवन, और फिफ्थ डे का पूछा है तो फोर बाई सेवन, तो one point forty divided by multiply by four by seven. इसको हम सॉल्व कर लेंगे फ्रेंड्स, तो आंसर आ जाएगा आपका ज़ीरो पॉइंट एट ज़ीरो। हम ऑप्शन चेक कर लेते हैं अपना, ऑप्शन है हमारा सी, ठीक है। चलिए, तो इसी तरीके से हमने ये वाला क्वेश्चन भी हमारा कैरी आउट हो चुका है पूरा। अब आ जाते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो है हमारा सेवेंटी टू। कहाँ है सेवेंटी टू, ये रहा। क्या बोलता है, in a school there are five teachers. हमारे स्कूल में फाइव टीचर्स हैं, तो हम भी बना लेते हैं A B C D E. चलिए, कहता है और ए बी टीच करते हैं हिंदी, तो हिंदी अगर हम लें, हिंदी ए और बी पढ़ाते हैं, ठीक है ना, teach Hindi and English, English भी पढ़ाते हैं। चलिए इंग्लिश भी पढ़ाते हैं दोनों। चलिए इंग्लिश कौन पढ़ाता है, A and B teach Hindi and English, ठीक है। सी एंड बी, जो सी एंड बी है वो टीच करते हैं इंग्लिश एंड ज्योग्राफी, इंग्लिश हो गया, हिंदी हो गया, ज्योग्राफी वो कौन पढ़ाते हैं, बी और सी, बी तो काफ़ी सब्जेक्ट्स पढ़ाते हैं। चलिए D and A teach mathematics, तो मैथ्स की अगर हम बात करें तो ए भी पढ़ाता है और डी भी पढ़ाता है, ठीक है। चलिए ई एंड बी, फिर बी आ गया, B teach history and French, तो अगर हम फ्रेंच की बात करें और हिस्ट्री की बात करें, फ्रेंच एंड हिस्ट्री, तो ये भी बी पढ़ा रहा है। चलिए कहता है who teach the maximum number of subjects, तो बी हो गया फ्रेंड्स जो कि नंबर ऑफ मैक्सिमम सब्जेक्ट्स पढ़ा रहे हैं, ये हो जाता है आंसर बी, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी फोर, जो कि डील करता है हमारा किससे, वो चेक कर लेते हैं हम। 74 इधर ही मिल जाएगा हमारे को, 72, 73, 74 क्या कहता है? The monthly income of X and Y are in the ratio four is to three and their monthly expenses. अच्छा, इसमें क्या है, इनकम्स दे रखी है हमारे को और एक्सपेंसेस दे रखे हैं। फ्रेंड्स एक फॉर्मूला है, होता है जिसको income is equal to expense plus saving, ठीक है भाई, जो आप कमाते हो उसी में से खर्चा और बचत करते हो, ठीक है ना, तो जितनी कमाई है बराबर में एक्सपेंस प्लस सेविंग। चलिए अब उसको कहाँ से जे जो भी घुमाने के लिए बात करेगा हम उस तरीके से मूव कर लेंगे। रेशो इसने दे दिया हमारे को एक्स बाय वाई का क्या है फोर बाय थ्री, एक्सपेंस का इसने इनकम का रेशो दे दिया और एक्सपेंस का रेशो दे दिया। एक्सपेंस का रेशो कितना दे दिया थ्री बाय टू, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कहता है सेव करते हैं छः हज़ार रुपये पर महीना, टोटल मंथली, मंथली इनकम ही पूछ रहा है वो हमसे कितना है कि भाई छः हज़ार रुपये बचा लेते हैं, इतनी कमाई है, इतना ये है, तो हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे। तो, अ, हम रेशो हमारे को दे रखा है फ्रेंड्स, तो अगर हम बात करके चलते हैं इनकम की, तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो फोर एक्स, ठीक है ना, एक्स का अगर हम एक्स की बात करें तो फोर एक्स, ये हो गई हमारी इनकम। इसमें से अगर हम सेविंग माइनस कर दें, सेविंग कितनी है सिक्स थाउजेंड की, तो हमारी क्या आ जाएगी, हमारी आ जाएगी एक्सपेंस, ठीक है ना, जो कि आपको क्या दे रखा है थ्री बाई टू, ये तो हो गया एक्स का, तो एक्स बाय वाई है, इसी तरीके से three x minus six thousand, मतलब ये इक्वेशन को कैसे रीड करेंगे आप, income minus saving is equal to expense, ठीक है ना। तो अब हम इसको सॉल्व कर लेते हैं, और जैसे आपका फोर एट जा एट एक्स माइनस ट्वेल्व, इसी तरीके से एटीन उधर जाके इधर कैंसिल हो जाएगा, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी हमारी सिक्स थाउजेंड, ठीक है। अच्छा, अब सिक्स थाउजेंड हमारा एक्स आ गया, वो पूछता है टोटल, टोटल इन दोनों की मंथली इनकम कितनी हुई, टोटल हो गई, अ, फोर इस टू थ्री मतलब सेवन, तो अगर हम सेवन से मल्टीप्लाई करते हैं इसको, six thousand into seven is equal to forty, six seven जा forty two, forty two thousand, answer आ जाता है हमारा बी, ठीक है। चलिए, तो इसी के साथ हमारा सेवेंटी फोर्थ क्वेश्चन भी कंप्लीट हो जाता है। उसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं, जो कि हमारा क्वेश्चन एट्टी है। अ, एट्टी क्वेश्चन किस चीज़ से डील कर रहा है ये अभी हम देख लेते हैं इसको।
क्वेश्चन नंबर 80, चलिए क्या है, लास्ट क्वेश्चन है आई थिंक हमारा ये एट्टी, एट्टी, सेवेंटी नाइन है ये 80। हम्म, क्या बोलता है question, what is the total number of digits printed if a book is containing, मतलब एक, अ, इसका एक फ्रेंड्स मैं आपको लॉजिक बता देता हूँ कि किस तरीके से आपको करना होगा। अ, कहता है एक किताब में 150 पन्ने हैं, ठीक है, उनकी नंबरिंग है 1 से 150 की, तो उसमें टोटल नंबर ऑफ डिजिट्स कितनी प्रिंट होंगी। तो सम, आप ये मान के चलिए पेजेस की अगर हम बात करें, पेजेस, डिजिट्स और टोटल, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम देखें तो 0 से 9 पेजेस होंगे, जिसमें 0 से 9 पेजेस डिजिट्स कितनी है 1, क्योंकि भाई 0 भी एक ही है, 1 भी एक ही है, 9 भी एक ही है, तो टोटल कितनी हो गई 9, ठीक है। चलिए अब हम बात कर लेते हैं 10 से 99 की, इसमें 2 डिजिट्स आ गई, तो इसमें कितना हो जाएगा आपका 99 टोटल हो गया, माइनस कर दीजिए 10, ठीक है, प्लस कर दीजिए 1। अर्थमेटिक प्रोग्रेशन हम इसी तरह कैलकुलेशन करते हैं ना कि भाई दस, अ, 10 से 99 कितने बच्चे हुए, तो भाई 10 में से 99 हुए 89 प्लस 1, तो ये कितना हो गया आपका 89 प्लस 1 90। इसमें कितनी डिजिट्स होंगी, 2 डिजिट्स होंगी, जैसे 10 2 हो गया, 99 2 हो गया, 1 2, तो उसी तरीके से ये हो गया आपका, अ, 90। अब 90 पे 2 की मल्टीप्लाई करेंगे हम, कितना आ जाएगा 180। चलिए अब हमारी किताब में कितने बता रहा था वो 150 पन्ने हैं, हमने सौ, अ, नाइन्टी नाइन पन्ने तक हमारा हो चुका है पेजेस का, तो 100 से 150 हम और लेकर चलते हैं, 100 से 150, तो इस, इसकी भी उसी तरीके से कैलकुलेशन करेंगे, 150 माइनस 100 प्लस 1 कितना हो जाएगा आपका 51। अब ये 3 डिजिट्स हैं तो इसको 3 से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है, 51 into three is equal to कितना आ जाता है आपका, अ, ये आ जाता है आपका 153, भाई 50 तिया डेढ़ सौ, एक एक तीन या तीन, तिरपन हो गया। तो कितने total number of digits, 9, 180 और 153, टोटल कर लीजिए इसका, अ, डेढ़ सौ, डेढ़ सौ, तीन सौ, तीन सौ तीस, तीन सौ तीस और तीन सौ उनतालीस और ये आ जाए 342। हम ऑप्शन चेक कर लेते हैं अपना कौन सा अवेलेबल है। यस फ्रेंड्स, बी ऑप्शन है 342। ठीक है फ्रेंड्स, तो आई थिंक इसी के साथ हमने पूरा 2017 का जो भी क्वेश्चंस रेलेवेंट और अच्छे क्वेश्चंस थे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे, इजी क्वेश्चंस थे, उनको डिस्कस कर लिया, और जो बाकी रिमेनिंग क्वेश्चन है उसके सेकंड पार्ट में हम उसको डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट को नेक्स्ट सीरीज में। Thank you.